Hello people, I hope you all are doing very well. हम पढ़ेंगे unit 4 जिसका नाम है mittu and the yellow mango. क्या नाम है? mittu, मतलब mittu इस तोते का नाम है, एंड the yellow mango और पीला आम। ठीक है, हम पढ़ रहे हैं Ncert English class first की बुक, जिसका ये unit 4 मतलब चैप्टर 4 का ये सेकेंड पार्ट है, जो कि एक स्टोरी है और हम इसे पढ़ेंगे। ठीक है, listen and enjoy this story. इस स्टोरी में कह रहा है कि mittu वाज ए पैरट। mittu क्या है? एक तोता है, अ ग्रीन पैरट, जिसका कलर क्या है? ग्रीन है। ठीक है, with a red beak. Beak मतलब होता है चोंच, ये इसका चोंच है। ठीक है, one day mittu was flying. एक दिन mittu क्या कर रहा था? उड़ रहा था। ही लव टू फ्लाई, वो उड़ना पसंद करता था। ठीक है, उसे उड़ना पसंद था। ही लुक्ड डाउन, वो नीचे देखा। He saw a big yellow mango on a tree. एक पेड़ पे वो क्या देखता है? बड़ा सा पीला आम, ये देखिए, है ना, ये देखता है। ठीक है, mittu लाइक्ड मैंगोज, और mittu क्या करता था? मैंगोज़ को पसंद करता था, मतलब खाना उसको अच्छा लगता था आम को। ठीक है, he want to eat that yellow mango. वो क्या, क्या चाहता था? वो उस मैंगो को, मतलब ये जो mittu है ये इस मैंगो को क्या करना चाहता है? खाना चाहता है। ठीक है, ही सेड, उस, वो ऐसा बोला। He flew down to the tree, वो क्या करता है? उड़ के उस पेड़ पे जाता है। ठीक है, फ्लेव डाउन। ठीक है, काव काव गो अवे, एक this is my tree said a voice. mittu looked up. कह रहा है कि काव काव, काव काव की आवाज़ आती है जिसमें वो बोलता है गो अवे, जाओ यहाँ से, दिस इज माई ट्री, ये मेरा पेड़ है। सेड अ वॉइस, एक आवाज़ ऐसा बोलती है। ठीक है, mittu लुक्ड अप, mittu ऊपर देखता है। He saw a big black crow, वो क्या देखता है mittu? एक बड़ा सा काला कौवा देखता है, ये रहा। ठीक है, काव काव गो गो, मतलब ये बोलता है कि जाओ जाओ। द क्रो शाउटेड, कौवा चिल्लाता है। कौवा क्या चिल्लाता है? जाओ जाओ। He had a very loud voice, उसकी आवाज़ क्या थी? बहुत तेज थी। mittu was afraid and of the crow, mittu क्या हुआ? कौवे से डर गया। ठीक है, ही फ्लीव अवे, और वो क्या करता है? उड़ जाता है। mittu saw a red balloon, mittu क्या करता है? एक लाल रंग का क्या करता है? रेड बलून, बलून मतलब होता है गुब्बारा, ये रहा ना नीचे। ठीक है, देखा mittu क्या देखा? एक रेड बलून देखा। It was under a tree, वो एक पेड़ के नीचे था। ही हैड एन आइडिया, और उसको एक आइडिया आता है या उसके पास एक आइडिया था। He picked up the red balloon, वो क्या करता है? उस लाल बलून को, जैसे जो रेड कलर का ये बलून है, लाल गुब्बारे को पिक्ड कर लेता है, मतलब उठा लेता है। He was careful not to burst it, वो इतना सावधानी से उठाता है या इसके बारे में इतना सावधान रहता है कि ये फटे ना। ठीक है, he flew to the mango tree, वो क्या करता है, मैंगो ट्री के पास जाता है, पेड़, आम के पेड़ के पास जाता है। The crow was sitting on the tree, और कौवा क्या कर रहा था उस टाइम, ये देखिए यहाँ पे बैठा हुआ है, ठीक है। Mithu went behind the tree, Mithu जो है कि क्या करता है, पेड़ के पीछे जाता है, ठीक है, मतलब कौवा जिधर बैठा है ये देखिए उसके पीछे की तरफ ओर जाता है। He picked the balloon with his red beak, वो क्या करता है कि पिक करता है, मतलब छेद देता है या उस पर पिक करता है, मतलब मारता है, ठीक है, इस पे बलून पे, ठीक है, अपने लाल चोंच से इससे ये मारता है इस पे, ठीक है, बलून पे। Pop the balloon burst, pop करके मतलब पॉप की आवाज़ आती है तेज़ी से और बलून फट जाता है। It made a loud noise, और वो लाउड मतलब तेज़, नॉइस मतलब आवाज़ या शोर, ठीक है, वो तेज़ शोर करता है। काव, ऐसा कौवा बोलता है, काव said the crow and he fell off the tree, और वो क्या करता है, पेड़ से गिर जाता है। फेल मतलब गिर जाना, ठीक है, फाल का सेकेंड फॉर्म है फेल, वो क्या करता है, गिर गया, ठीक। Caw caw a big gun is after me, और वो चिल्लाते हुए बोलता है कि अरे मेरे पीछे एक बहुत बड़ी बंदूक है। सेड द क्रो, वो कौवा बोलता है, ठीक है। ही फ्ली अवे, और वो फिर भाग जाता है। He never came back to the tree, और वो फिर कभी पेड़ के पास वापस नहीं आता है या पेड़ पे वापस नहीं आता है, ठीक है। Mithu came to the tree, Mithu पेड़ के पास आता है। He ate the big yellow mango, ठीक है, और वो क्या करता है कि ये जो बिग बड़ा सा पीला आम होता है उसको खाता है। यमी यमी, जब कोई चीज़ स्वादिष्ट होती है और अच्छी होती है तो उसको क्या बोलते हैं, यमी यमी, ठीक है। What a nice mango he said, और वो बोलता है वाह क्या खूबसूरत या क्या अच्छा बढ़िया आम है, ठीक है, ऐसा कौन बोलता है, Mithu. He was very happy, और वो क्या था, बहुत खुश भी था, ठीक है। क्लेवर मीठू, क्लेवर मतलब होता है धूर्त, ठीक है, और वाइज मतलब होता है चालाक, ठीक है। तो फिर क्या बोलता है, क्लेवर मीठू, ठीक है, धूर्त मीठू। अब आगे चलिए देखते हैं क्या है इसमें। इसको लिखने वाले कौन है, इसके, अ, इसको लिखा है चित्रा नरेंद्रन ने, ठीक है, इसको लिखने वाले हैं चित्रा नरेंद्रन। न्यू वर्ड्स, नए वर्ड्स आपने क्या क्या पढ़े, ब्लैक मतलब काला, क्रो मतलब कौवा, मैंगो मीन्स आम, पैरट मीन्स तोता, ठीक है। लेट अस रीड, चलिए इसको पढ़ते हैं। I like eating a mango, मैं आम खाना पसंद करता हूँ। I like feeding a crow, मैं एक कौवे को खिलाना भी पसंद करता हूँ, ठीक है। फिर रीडिंग इज़ फन, ठीक है, उसको, उसका फर्स्ट क्वेश्चन है what did Mithu see on the tree, Mithu पेड़ पे क्या देखता है। मिठू सा अ बिग, ऐसे लिख सकते हैं अ बिग yellow mango, ठीक है।
What did the big black crow say, और जो बड़ा सा काला, काले रंग का कौवा रहता है वो क्या कहता है, ठीक है। तो कहता है कि the big black crow told Mithu to go away. वो क्या कहता है, वो told Mithu, told M I double T U to go away, ठीक है, वहाँ से जाने के लिए कहता है, ठीक है। What did Mithu see under the tree, Mithu जो है, मिठू जो होता है, था जो तोता था, वो पेड़ के नीचे क्या देखता है, ठीक है। Mithu saw a red balloon under the tree, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, अ रेड बलून, ठीक है, अ रेड बलून, रेड बलून, ठीक है, अंडर द ट्री, ठीक है। मीठू ऐसे लिख सकते हैं, इसको पूरा ही कर देते हैं। Mithu saw, Mithu saw a red balloon under the tree, ठीक है। फिर let us talk, first question है, do you like eating mango, क्या आप आम खाना पसंद करते हैं, ठीक है। इसको आप अपने हिसाब से दे सकते हैं, ठीक है। तो आप ऐसे लिख सकते हैं यस, ठीक है, अगर आप पसंद करते हैं तो, ठीक। Yes I like ripe mango या I like eating ripe mango, ठीक है। राइप मतलब होता है पका हुआ, ठीक, पका हुआ आम खाना मुझे पसंद है। Do you like green mango, why, क्या आप ग्रीन मैंगो लाइक करते हैं, तो अगर आपको पसंद है तो यस लिखिए, और क्यों, क्यों पसंद करते हैं, ठीक है, और नहीं पसंद है तो नहीं लिखिए। लेकिन अगर यस है, क्योंकि मोस्टली पसंद ही होता है, तो आप यस लिखेंगे, ठीक है। I like green mango as the taste sour because, because, because the taste of green mango, green mangoes, M A N G O E S, mangoes are sour, S O U और sour means खट्टा, ठीक है। And have a unique flavour, आप ये भी लिख सकते हैं, या उसके पास एक यूनिक फ्लेवर, या उसका एक यूनिक फ्लेवर होता है, ठीक है। चलिए, do you like yellow mangoes, why, क्या आप पका yellow mango मतलब पीले आम खाना पसंद करते हैं, तो इसका आंसर नीचे यस, ये भी आप लाइक करते होंगे, ठीक है। Because, because they have sweet flavour, ठीक है। Colour the chilli red and the parrot in colours of your choice, ठीक है। आप पैरट को और कलर द चिली रेड, ठीक है, ये जो चिली है उसको रेड कलर करिए, and the parrot in colour of your choice, और जो पैरट है उसको अपने चॉइस के कलर से करिए, ठीक है, मतलब कलर करिए, ठीक है। Parrot with a red beak, can you really speak, Mittu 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 Mittu. एक बच्चा है वो क्या बोल रहा है, parrot with a red beak, ठीक है, वो पैरट से बोलता है कि तोता जिसके पास लाल बीक है उसको बोलता है कि कैन यू रियली स्पीक, क्या तुम सच में बोल सकते हो क्या, मीठू मीठू मीठू, ठीक है। Trace the path of the lady bird, ठीक है, ये लेडी बर्ड है, इसके पाथ मतलब रास्ते को ट्रेस करिए, पाथ मतलब होता है रास्ता, ठीक। ये देखिए कहाँ से स्टार्ट कर रखा है इसने, ये यहाँ से जा रहा है, ठीक है, इसको ट्रेस करना है ऐसे ऐसे, ठीक है। Match the fruits, match the fruit, ये जो फ्रूट है एंड वेजिटेबल्स और जो सब्जियां हैं, to the trees they grow on, उस पेड़ से इनको मैच करिए जिस पे ये बड़े होते हैं या उगते हैं, ठीक है। तो बनाना, तो बनाना कहाँ होगा, बनाना ट्री पे, ठीक है। केला केले के पेड़ पे होगा। कोकोनट कोकोनट ट्री पे होगा, ठीक। ये है एप्पल, ठीक है, और मैंगो, तो एप्पल कहाँ होगा, ग्रेप वाइन, सॉरी ये एप्पल नहीं है, ये ग्रेप है, एप्पल यहाँ है, ठीक है, ये एप्पल है, एप्पल एप्पल ट्री पे होता है, ठीक है। और ग्रेप कहाँ होता है, ग्रेप वाइन पे होता है, ठीक है, ये लता होती है, ठीक है, ये ट्री है लेकिन ये वाइन मीन्स लता, ठीक। मैंगो, मैंगो कहाँ होता है, मैंगो ट्री पे होता है, डन। नेक्स्ट है लर्न टू राइट, लिखना सीखिए। Draw over the dotted line, इस डॉटेड लाइन पे आप ड्रॉ करना है, ठीक है, आपको ऐसे, ठीक है। वन आई हैव डन, आपको बाकी करना है, ठीक है। से अलाउड, इसको बोलना है। Bat, bed, bit, dot, bun, cat, fed, hit, hot, fun, mat, red, pit, pot, run, ठीक। इसको आप पढ़ लीजिएगा दो तीन बार। Choose a letter from the box, क्या करना है, बॉक्स से लेटर चूज करना है। And complete the word below, और क्या करना है, कंप्लीट द वर्ड बिलो, ठीक है, जो नीचे वर्ड्स हैं उन्हें कंप्लीट करना है, ठीक। जैसे मान लीजिए एस टी है, ठीक है, तो आप इसमें ले लीजिए आई, ठीक है, एस आई टी सिट, ठीक है, पी आई पिग, ठीक है, बी आई जी बिग, ठीक है, या सब में आई आई थोड़ी ठीक नहीं लग रहा है, ठीक है, इसलिए इसको क्या करते हैं, ए कर देते हैं, बी ए जी बैग, ठीक है, एक मिनट यहाँ कर देते हैं, ठीक है, बैग हो गया इधर। फिर D O T dot, dot मतलब बिंदी, ठीक है, एस यू एन सन, ठीक है, सन मीन सूर्य, ठीक है, F U N fun, fun मतलब मज़ा, ठीक है, L E G leg, leg मतलब पैर, ठीक है, फिर है S A T sat, sit का सेकेंड फॉर्म सेट, ठीक है, एल ओ टी लॉट मतलब ढेर सारा, ठीक है, और बी ए आई एन, ठीक है, बिन, ठीक है। इसमें और भी कुछ भरा जा सकता है, जैसे यहाँ पे पी हो गया, बैग हो गया, तो बी आई यहाँ पे हो सकता है तो बी हो जाएगा, ठीक है, डी ओ टी एस, यहाँ पे अगर ओ होता, ये वाला ओ एस ओ एन, तो इसका मतलब होता है बेटा, ठीक है, एस ओ एन मीन्स होता है बेटा, और यहाँ का मतलब है सूर्य, ठीक है। इस तरह से ये चैप्टर आपका समाप्त हो गया, और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।